साथियों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में हमने किसी सेल को प्रोटेक्ट करना है या हमने किसी रेंज को प्रोटेक्ट करना है, इसमें हमारा फॉर्मूला भी हो सकता है, कंटेंट हो सकते हैं। इसके बारे में हमने आपको बताया था, यदि किसी ने वीडियो नहीं देखा है तो पर आई बटन पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं। आज हम सीखेंगे कि किसी भी फॉर्मूला को प्रोटेक्ट करने के साथ साथ हम उसको हाइड किस प्रकार करें ताकि कोई हमारे फॉर्मूला को चुरा ना सके, ये ना देख सके हमने वहाँ पे क्या फॉर्मूला यूज़ किया है। तो हम अपने फॉर्मूला को प्रोटेक्ट और हाइड कैसे करेंगे ये जानेंगे इस वीडियो में, तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो आप लोगों को ध्यान में आ गया, ये वही सीट हमने ओपन कर ली जिसमें हमने आपको पासवर्ड प्रोटेक्ट करना बताया था यूनिक सेल्स को, कि हम कहीं कहीं पे किसी किसी सेल को अगर प्रोटेक्ट करना चाहें या फिर जिन सेल्स को हमने कलर दिया है कहीं कहीं पे और उस कलर के अकॉर्डिंग हमने उनको प्रोटेक्ट करना है उन सेल्स को, तो ये हमने बताया था लास्ट वीडियो में, वो किसी ने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा जहाँ से जाके आप उसको कम्प्लीटली सीख सकते हैं। अब हम चलते हैं कि हमने प्रोटेक्ट तो करना ही है सेल को, सिर्फ उन सेल को प्रोटेक्ट करना है जिनके अंदर फॉर्मूला है और साथ में वो फॉर्मूला हाइड भी करना है। अभी देखिए यहाँ पे फॉर्मूला लगा हुआ है, है ना, देख रहे हो फॉर्मूला बार के अंदर, इसको प्रोटेक्ट तो करना है लेकिन ये फॉर्मूला भी नज़र नहीं आया यहाँ पे। तो उसके लिए एक तो सिंपल मेथड है कि आपने फॉर्मूला यूज़ किया है यहाँ पे मान लीजिए, और ये आपने टेम्परेरी फॉर्मूला लिया है, बाद में इस फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं है, तब प्रोटेक्ट करने की क्या ज़रूरत है। सीधा हम क्या करेंगे, जहाँ पे ये फॉर्मूला पूरा लगा हुआ है पूरी रेंज को हम सेलेक्ट करेंगे, कॉपी करेंगे और यहाँ पे आके करेंगे हम राइट क्लिक और इसको करेंगे हम पेस्ट स्पेशल, और पेस्ट स्पेशल में कर देंगे ओनली वैल्यू, देन ओके. तो अब यहाँ पे आप देखोगे हमारे पास वो वैल्यू रह जाएंगी, फॉर्मूला बार के अंदर फॉर्मूला नज़र नहीं आएगा, सिर्फ वैल्यू वैल्यू नज़र आएंगी। लेकिन अब जैसे ही आपने कोई रेट या क्वांटिटी चेंज करना पड़ जाए तो यहाँ पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपने यहाँ से फॉर्मूला रिमूव कर दिया। और यदि आपको ज़रूरत पड़ती है फॉर्मूले की बार बार, तब आप उस फॉर्मूले को हाइड किस प्रकार करेंगे। मैं इसको कर देता हूँ अंडू, ठीक है, सेव कर लेता हूँ वापस फाइल को। तो इस स्थिति में यदि हम प्रोटेक्ट करते हैं डायरेक्ट, तो मैं करता हूँ यहाँ पे protect sheet को और यहाँ पे डाल देता हूँ मैं पासवर्ड और री एंटर पासवर्ड, ओके करेंगे। तो इस स्थिति में ये सीट फुल्ली प्रोटेक्ट हो जाएगी। हम इस पर कहीं भी कुछ भी लिखना चाहेंगे तो अब ये यहाँ पे कहीं भी एंटर नहीं होगी कोई भी वैल्यू। लेकिन हमने क्या करना है, सिर्फ वही प्रोटेक्ट करने हैं जहाँ पे फॉर्मूला लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे फॉर्मूला है, यहाँ भी फॉर्मूला है, यहाँ भी फॉर्मूला है, यहाँ भी फॉर्मूला है। इस प्रकार से आपके पास फॉर्मूले भी अलग-अलग स्थिति में हो सकते हैं, ना कि एक रेंज के अंदर। तब हम सेलेक्ट करेंगे सिर्फ फॉर्मूला को, इसको पहले अनप्रोटेक्ट करते हैं हम, ओके कर लेंगे। और अब सबसे पहले तो हम ऐसा करेंगे कि हम पूरी सीट को प्रोटेक्ट नहीं कर रहे, सिर्फ उन्हीं फॉर्मूला को ही प्रोटेक्ट करना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, पूरी सीट को हम अनप्रोटेक्ट करेंगे, करेंगे हम कंट्रोल ए और अब करेंगे हम कंट्रोल वन प्रेस, चले जाएंगे प्रोटेक्शन के अंदर। यहाँ पे करेंगे हम इसको लॉक्ड को अनचेक एंड then कर देंगे ओके, राइट। अब हमने चेक करना है सिर्फ उन सेल्स को जिनके अंदर फॉर्मूला है, हमको नहीं पता किस किस सेल्स के अंदर फॉर्मूला है। यहाँ पे देखो मैंने आपको बताने के लिए उनको कलर किया हुआ है ग्रीन कलर से कि यहाँ यहाँ पे फॉर्मूले लगे हुए हैं, लेकिन हमने कलर नहीं कर रखा है। तब हम कैसे उनको सेलेक्ट करेंगे, हम करेंगे अपने कीबोर्ड से कंट्रोल जी गो टू के लिए। और ये सारे ऑप्शन मैंने आपको करवाए हुए हैं, आपने सीखे हुए हैं, तो आपको तुरंत ध्यान में आ जाता है कि हम क्या करने वाले हैं ना। अब यहाँ पे चले जाएंगे स्पेशल के अंदर, स्पेशल पे क्लिक करेंगे हम फॉर्मूला पे और देन ओके। तो अब देखो जहाँ भी फॉर्मूले थे पूरी शीट के अंदर वो सारे हमारे सेलेक्ट हो गए। अब कीबोर्ड से करेंगे कंट्रोल वन, इनको कर देंगे लॉक्ड, तो ये लॉक हो जाएंगे। हमने इन फॉर्मूला को हाइड भी करना है तो सिर्फ हमने यहाँ पे इस चेक बॉक्स को और चेक कर देना है, हिडन वाले को, और कर देंगे ओके। अब लगाएंगे हम प्रोटेक्शन सीट पे जाएंगे, पासवर्ड देंगे okay, re enter password okay, confirm is not identical, नहीं हुआ कंफर्म, हमने गलत डाल दिया, एक दो तीन चार बार मैंने स्पेस यूज़ किया और यहाँ भी मैंने एक दो तीन चार बार स्पेस किया, ओके कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप फॉर्मूला बार में देखो यहाँ कोई फॉर्मूला नज़र नहीं आ रहा, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है ना, कोई फॉर्मूला नज़र नहीं आएगा और ना ही वहाँ पे कुछ एंटर होगा। राइट क्लिक यूज़ करके हम इसको डिलीट करते हैं, देखो यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन या इंसर्ट का सब यहाँ पे क्लियर हो गया, सिर्फ कमेंट कमेंट के लिए बचा है क्योंकि हमने प्रोटेक्ट फॉर्मूला को किया है। काम एक्यूरेट करेगा। यदि हम यहाँ पे क्वांटिटी बढ़ाते हैं, मैं पचपन करता हूँ क्वांटिटी, देन देखो फॉर्मूला चल रहा है, सब जगह एक्यूरेट फॉर्मूला चलेगा। रेट बढ़ाते हैं, किसी जगह मैं ट्वेल्व का करता हूँ, देन अभी भी देखो सब जगह फॉर्मूला सही तरीके से काम कर रहा है। तो इस प्रकार से आप अपने फॉर्मूला को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और फॉर्मूला चोरी होने से भी बचा सकते हैं। कोई ये भी ना देख पाए कि आखिर आपने वहाँ पे फॉर्मूला यूज क्या किया है, राइट। आशा है वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहें, हमारे वीडियोज़ को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।